Hello everyone and welcome to your own YouTube channel. My name is Shreyansh और आज की कहानी शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दे ताकि ऐसी इंटरेस्टिंग कहानियाँ आपको सुनने को मिलती रहें। आइए सबसे पहले ये जानते हैं कि समुद्र का जन्म कैसे हुआ। वैज्ञानिकों का अनुमान यह है कि समुद्र का जन्म आज से लगभग 50 करोड़ से 100 करोड़ वर्षों के बीच हुआ होगा। दरअसल धरती के विशालकाय गड्ढे पानी से कैसे भर गए, यह अनुमान लगाना मुश्किल है। दूसरी ओर इतने विशालकाय गड्ढे कैसे निर्मित हुए, यह भी एक बड़ा सवाल है। वैज्ञानिक कहते हैं कि जब पृथ्वी का जन्म हुआ तो वह आग का एक बड़ा गोला थी। जब पृथ्वी धीरे धीरे ठंडी होने लगी तो उसके चारों तरफ गैस के बादल फैल गए। ठंडा होने ये बादल काफी भारी हो गए और उनसे मूसलाधार वर्षा होने लगी। लाखों साल तक ऐसा होता रहा। पानी से भरे धरती की सतह कि ये विशाल गड्ढे ही बाद में समुद्र कहलाए। धरती की लगभग सत्तर दशमलव बयानवे प्रतिशत सतह समुद्र से ढकी है। इसका आशय यह हुआ कि पृथ्वी के लगभग 36 करोड़ 70 लाख चालीस हजार वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में समुद्र है। विश्व का सबसे विशाल महासागर प्रशांत महासागर है, जिसका क्षेत्रफल लगभग 16 करोड़ बासठ लाख चालीस हजार वर्ग किलोमीटर है। यह विश्व के सभी महासागरों का पैंतालीस दशमलव आठ प्रतिशत है। प्रशांत महासागर के भीतर जल जंतुओं की एक रहस्यमयी दुनिया है, जिस पर अभी भी खोज जारी है। प्रशांत महासागर विश्व का सबसे गहरा सागर है। इसकी औसत गहराई उनतालीस सौ उनतालीस मीटर है। महासागर को छोड़कर यदि हम सागर की बात करें तो विश्व का सबसे विशाल सागर दक्षिण चीन सागर है, जिसका क्षेत्रफल उनतालीस लाख चौहत्तर हजार छह सौ वर्ग किलोमीटर है। पृथ्वी की सतह से सत्तर प्रतिशत से अधिक क्षेत्र में यह एक खारा पानी है जो पीने लायक जरा भी नहीं होता। कुछ देर इसमें नहाने के बाद आपका बदन चिपचिपा हो जाएगा। मनुष्य ज्यादा समय तक समुद्र के पानी में नहीं रह सकता। हालांकि इसके लिए समुद्री सूट विकसित कर लिए गए हैं, पर फिर भी कहना होगा कि कुछ सागर का पानी मात्र खारा ही नहीं, कहीं-कहीं मीठा भी होता है। जी हाँ, कहीं-कहीं मीठा भी होता है, लेकिन फिर वह पीने लायक नहीं होता। आइए अब जानते हैं समुद्री लहरों का रहस्य। समुद्र की लहरें तीन तरह से पैदा होती हैं। पहली, समुद्र की सतह पर बहने वाली हवा, दूसरी, चंद्रमा के कारण उत्पन्न हुआ ज्वार, और तीसरी, समुद्र के भीतर कहीं आया भूकंप। हवा या तूफान से उत्पन्न लहरें भूमि के पास उथले पानी में पहुंचने पर मंद पड़ने लगती हैं, फिर भी कभी-कभी इनकी ऊंचाई 30 से 50 मीटर तक हो सकती है। अधिक ऊंची लहरें अस्थिर हो जाती हैं और अंततः सागर तट पर झाग के रूप में टूटती हैं। सुनामी नामक लहरें समुद्र तल पर आए भूकंप या भूस्खलन की वजह से उत्पन्न होती हैं, लेकिन किनारे पहुंचते पहुंचते ये लहरें प्रचंड और विनाशकारी रूप धारण कर लेती हैं। चंद्रमा से उत्पन्न लहरें भी कभी-कभी विनाशकारी साबित होती हैं। चंद्रमा के कारण दैनिक रूप से दो बार उत्पन्न होती हैं लहरें, एक सुबह और एक शाम। यह घटना चंद्रमा द्वारा पृथ्वी पर लगाए जाने वाले गुरुत्व बल के कारण घटित होती हैं। इसके बाद अमावस्या को समुद्र शांत रहता है, जबकि पूर्णिमा को यह अशांत हो जाता है। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।